तो हेलो दोस्तों my name is Aman Malik and welcome back to another video. तो देखो, मेरे बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जिनके पास लैपटॉप नहीं है और उनके पास सिर्फ mobile है, लेकिन फिर भी वो फ्रीलांस video editing start करना चाहते हैं, वो video editing सीखना चाहते हैं। तो उन लोगों के लिए मैं वीडियो लेकर आ गया हूँ कि आपके पास अगर सिर्फ mobile है फिर भी आप कैसे एक वीडियो एडिटर बन सकते हो और अपना फ्रीलांस video editing का गेम आगे बढ़ा सकते हो। तो जो सबसे पहला पॉइंट है वो है डोंट लिमिट योर क्रिएटिविटी. तो अगर आपके पास सिर्फ mobile है और आप ये सोच रहे हो कि यार लैपटॉप होता तो शायद अच्छी editing कर लेता, या फ्यूचर में लैपटॉप लूंगा तब अच्छी editing करूंगा, तब editing स्टार्ट करूंगा, अभी मैं जो कर रहा हूँ वो करता रहूंगा। तो देखो, मैं आपको यहाँ पर ये कहना चाहूंगा कि डोंट लिमिट योर क्रिएटिविटी. एक मशीन नहीं है उसकी वजह से अपना काम मत रोको। एंड्रॉइड पर या फिर आईओएस पर टिल डेट 2022 में इतने अच्छे अच्छे video editing सॉफ्टवेयर आ चुके हैं कि आप उन पर बेहतरीन से बेहतरीन editing कर सकते हो। और यहाँ पर मैं ये भी कहूंगा कि कंप्यूटर में जब आप editing करते हो तो आपको बहुत सारी चीजें मैनुअली करनी पड़ती हैं। जैसे कि अगर मैं प्रीमियर की बात करूं तो मुझे अगर वहां पर एक सिंपल जूम इन ट्रांजिशन लगाना है तो वहां पर मुझे की फ्रेम्स लगाने पड़ेंगे, बट वहीं अगर मैं एक mobile video editing ऐप में ये चीज कर रहा हूं तो बस मुझे उस इफेक्ट पे क्लिक करना है और वो जूम इन ट्रांजिशन मेरा बना देगा। तो यहाँ पर बहुत सारी चीजें आसान हो जाती हैं अगर आप mobile पर editing कर रहे हो। हाँ, जिस डेट में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस डेट में ये कहना तो गलत होगा कि mobile video editing सॉफ्टवेयर्स ने पूरी तरीके से कंप्यूटर video editing को रिप्लेस कर दिया, ये मैं नहीं कह रहा हूँ। और ये शायद अभी पांच छह साल तो नहीं होने वाला है और उसके बाद फ्यूचर का तो देखो कुछ पता नहीं है, तो अभी तो ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर आपके पास नहीं है कंप्यूटर, नहीं है लैपटॉप, तो आप क्या करोगे? आप mobile का ही अच्छे से यूज करोगे ना। ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज आपने पढ़ा होगा। अब आपके दिमाग में ये कंफ्यूजन आ रहा होगा कि अमन भाई mobile मेरे पास है और मैं mobile में शुरू भी कर दूं, लेकिन मुझे video editing सॉफ्टवेयर के बारे में नहीं पता है कौन सा बेहतर है कौन सा बुरा है। आप kinemaster डाउनलोड कर लो, बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है, मैंने बहुत बार उसको यूज भी किया है, मैंने बहुत सारी वीडियोस edit भी की हैं उस पर। kinemaster के बाद PowerDirector है, PowerDirector के बाद VN video editor है जो कि बहुत बेहतरीन video editing सॉफ्टवेयर है। जो मैंने ये तीन चार बताए ये बेस्ट हैं। इसमें से शायद जो kinemaster है और PowerDirector है उनके पेड वर्जन आते हैं, बट शायद VN video editor free है। बट आप देख सकते हो उनका ज्यादा प्राइस भी नहीं होगा और अगर आप खरीद के भी editing कर रहे हो तो भी कोई इसमें बुरी बात नहीं है क्योंकि आपके पास mobile ही है। इसके अलावा filmora go भी एक बहुत अच्छी ऐप है अगर आपको editing करनी है mobile में। तो देखो आप इन एप्लीकेशंस को जिनका मैंने अभी जिक्र किया ये बहुत अच्छी एप्लीकेशंस हैं, आप इनको जाइए प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से डाउनलोड कीजिए और खुद अपनी वीडियो शूट करके edit करके एक्सपेरिमेंट करके देखिए कि आपका mobile में video editing एक्सपेरिमेंट कैसा हो रहा है। देखो अगर आप ये चीज करोगे तो आप रुक नहीं रहे हो, आप स्टार्ट कर चुके हो। अब देखो ये बात तो बिल्कुल सच है कि आप हर तरीके की वीडियोज mobile में edit नहीं कर सकते, इम्पॉसिबल तो नहीं है लेकिन पॉसिबल भी नहीं। अब देखो कुछ ऐसी वीडियोज हैं जो आप mobile पर edit नहीं कर सकते या फिर अगर करोगे भी तो वो बहुत टीडियस प्रोसेस हो जाएगा और आप फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। जैसे कि शॉर्ट फिल्म्स हो गई, डॉक्यूमेंट्रीज हो गई, लॉन्ग फॉर्म का कंटेंट हो गया जिसमें आपको बहुत सारे इफेक्ट्स लगाने हैं, मतलब आपके पास 300 प्लस नंबर ऑफ वीडियोज हैं, उनमें से आपको editing करनी है, तो मल्टीपल वीडियोज में से सिलेक्ट करना है कि आपको कौन सी टाइमलाइन पर लेकर आनी है, कौन सी फाइनल वीडियो में लगानी है, तो वहां पर शायद थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आपका प्रोजेक्ट हो जाएगा। मतलब आप ज्यादा बड़े लेवल की वीडियोज edit नहीं कर सकते, वो भी सर्टेन सर्कमस्टांसेस में। बट आप पंद्रह बीस मिनट की यूट्यूब वीडियोस आराम से edit कर सकते हो। अगर आपका कोई क्लाइंट है जिसको व्लॉग editing करवानी है, आप उसके व्लॉग्स अच्छे से editing करके दे सकते हो। और आप ऐसी टॉकिंग हेड वीडियोस तो बहुत सिंपली और बहुत अच्छी तरीके से edit कर सकते हो। इसके बाद अगर कोई बी रोल वीडियो है तो आप बी रोल सिनेमैटिक भी बना सकते हो, आप Instagram के लिए रील्स edit कर सकते हो, आप शॉर्ट्स edit कर सकते हो। मतलब पंद्रह बीस मिनट का जो कंटेंट है जिसमें आपकी नंबर ऑफ फाइल ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा इफेक्ट्स नहीं है और ज़्यादा मतलब हाई फाई नहीं है तो ज़्यादा ईजी भी नहीं है, मतलब मीडियम है, आप उस टाइप का कंटेंट mobile पर edit कर सकते हो। अब देखो my advice for mobile video editors ये है कि आपके पास अगर सिर्फ mobile है तो मैं कहूँगा आप स्टार्ट कर दो, फ्रीलांस video editing भी स्टार्ट कर दो और थोड़े पैसे सेव करना शुरू कर दो और अल्टीमेटली आप एक लैपटॉप या फिर एक पीसी बनवा लेना या फिर लैपटॉप खरीद लेना, क्योंकि यार एट दी एंड आपको लैपटॉप लेना ही पड़ेगा। ये मैं उन लोगों के लिए कह रहा हूँ कि जिनके पास नहीं है वो खाली ना बैठे, अपना काम तो फिलहाल शुरू करें, लेकिन आप एट दी एंड ये मत सोचना कि आप mobile पर ही edit करते रहोगे। आप इवेंचुअली अपना लैपटॉप या फिर कंप्यूटर का गोल रखना। कंप्यूटर और लैपटॉप को मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वहां पर आप editing और अच्छे से सीख पाओगे और एक अच्छे से कर पाओगे। देखो ये बात तो बिल्कुल जैसे मैंने अभी बताया बिल्कुल गलत होगी कि mobile और लैपटॉप का कोई कंपेरिजन नहीं है। अगर मैं video editing की बात करूँ, video editing software की बात करूँ, ऑब्वियसली लैपटॉप और कंप्यूटर्स एडवांस होते हैं, उसमें जो फीचर्स होते हैं वो भी एडवांस होते हैं और आपका जो काम करने का तरीका होता है वो बहुत ईजी बना देता है एक कंप्यूटर या फिर एक लैपटॉप। लेकिन अगर आपके पास अभी नहीं है लैपटॉप तो आप क्या करोगे, स्टार्ट कर दो, पैसे सेव करना शुरू कर दो, लेकिन अल्टीमेटली एक अच्छा लैपटॉप, एक डिसेंट लैपटॉप, चाहे सेकंड हैंड ही खरीद लेना, लेकिन खरीद जरूर लेना। तो यार बस इस video में इतना ही। अगर आपका कोई और सवाल हो तो मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बता देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली video में, तब तक के लिए stay healthy, stay safe and Aman out.